एक सोलजर और एक प्रेगनन लड़की एक दूसरे के दोस्ट बनते हैं उस लड़की का पती उसे छोड़ कर चला गया था अगर इस तरीके से घर पर जाती है तो उसके फादर उसे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे यह सोलजर फिर उसका हजबन होने का नाटक करता है और उसके मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मैं गयारेक्टर पॉल को वार से वापस आता हो देख सकते है 4 साल पहले अपने duty join करने से पहले उसने शादी की थे उसकी wife का नाम था बैटी उसे लग रहा था कि उसकी wife उसे pick up करने के लिए आए कि पर वो आती ही नहीं उसने इसके बारे में उसे लेटर लिखा था बैटी कहती कि मुझे पता ही नहीं था कि आज तुम आने वाले हो बाल पुछता है कि क्य करने के लिए आजकल self help book पढ़ रही थे उसने कहा कि मैंने तुम्हारे job के बारे में already बात कर लिया है तुम चॉकलेट बेश सकते हो पॉल कहता है कि अब मुझे चॉकलेट सेल नहीं करने अपनी new life उसने अलग तरीके से imagine कि थे इस सारी चीज़े वो अपने लेटर में पड़ा ट्रेन में एक बहुती ब्यूटीफुल सी लड़की से मिलता है इसका नाम था विक्टोरिया विक्टोरिया को अपना बैक रखने में ज़रा प्रॉल्म हो रहा था तो उसे help करने लग गया और बैक नीचे गिर जाता है इसमें विक्टोरिया और उसके फादर की फो उनिफर्म था तो जाकर इसे वह साफ करने लगता है इसे ने पॉल का टिकेट चेक किया तो पॉल को जहाँ पर जाना था उसके पीछले स्टेशन का इतिकेट है विक्टीरिया के पॉल पर उल्टी करने की वज़े से सब लोग को उसकी बास आ रही थी वह वापस आता है पर पकिसके बारे में ज्यादा वरी मत करौ फिक्टोर्या ने पिफाल से पूछा कि तुम कहा पर जा रहे हो पाल अ पॉल पर हमला करते हैं तो पॉल ने उन्हें बहुत मारा यह सब बजड आया और को अच्छा नहीं लगता तो सब को बाहर निकाल देती है आगे का सफर पॉल चलते ही चलते ही तही करने लग थोड़ी देर के बाद रोड पर विक्टोरिया उसे रोती हुई मिली वो पुछता की और जब उसे पता चला कि विक्टोरिया प्रिगनेंट है उसके बाद वो प्रोफेसर डर कर भाग जाता है उसे मैरिड लाइफ में बंदा हुआ नहीं रहना था पॉल कहता है कि तुम जादा अपसेट मत हो एक नई लाइफ इस दुनिया में आने वाली है तुमारा वेब बनने का नाटक कर सकता हो विक्टोरिया को इस हेल्प की जरूत थी तो वह भी मान जाती है उसने कहा कि वार में फाइट करना तो बहुत ही टफ होगा पॉल कहता है कि जब भी मैं डर जाता था तो मेरी फ्यूचर की लाइफ को याद करता था उसका ड्रीम था कि उसके छोट अलबर्टो ने विक्टोरिया से बुचा कि यह है कोन वह जब पॉल को अपना हजबन बताती है तो इस बात से अलबर्टो बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया था अलबर्टो पुराने खैलात के थे पुचा दे जिस घर में उनकी मर्जियों उसी घर में उनकी बेटी था और वो पॉल को इस तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर सकते है विक्टोरिया खुद को डिफेंड करने की कोशिश करती है पर उसने अलबर्टो का ट्रस्ट खोया था वो पॉल से बुचते है कि तुम करते क्या हो पॉल ने कहा कि मैं चॉकलेट सेल करता हो इस बात से और भी की डिसीजन मेरे खुद क्योंने चाहिए मदर बुच थी कि क्या तुम सचमुश में उससे बहुत प्यार करती हो विक्टोरिया हा कहती है मदर ने कहा तो फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा थोड़ा भी वरी मत करो डिनर करते हैं मदर बुच थी कि तुम दोनों मिले कैसे थे इनकी स्टोरिय में बहुत सारे डिफरेंसेस थे पर कुछ ना कुछ करकर अपनी स्टोरियों बताई देते हैं अलबर्टो ने पॉल की पैरेंट्स के बारे में पूछ था तो पॉल कहता है कि मैं अनात हूँ अलबर्टो के बात अच्छे नहीं लगती उसे लगता था कि हमारे पास एक बहुती केरिंग फैमिली है इस फैमिली के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ विक्टोरा कहते हैं फादर को तुमसे इस तरीके से बात नहीं करने चाहिए थी पहले विक्टोरा के मदर और फादर का था और अब यह इनका हो गया मदर कहकर जाती है तुम्हारे वक्त लगेगा रात में मदर ने अलबर्टो को समझाने की कुशिश किये उसने कहा जाओ जाकर उनसे बात करकर आओ इस तरीके से उनसे अपसेट रहना यह बात अच्छी नहीं है विक्टोरा ने पॉल से पूछा क्या तुम्हें चॉकलेट सेल करना अच्छा लगता है इस बात से अपसेट होगे तो पॉल इसके लिए उसे सौरी कहता है पॉल विक्टोरा से कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा विक्टोरा ने कहा कि मैं अल्रेडी प्रिगनन्ट हूँ इसके बाद मुझसे शादी कोई भी नहीं करेगा पॉल कहता है कि अगर मैं किसे से प्य लॉक नहीं था तो पॉल कहता है सेफ्टी के लिए मुझे आज रात उपर ही सोना चाहिए विक्टोरा भी इस बात के लिए मान जाती है यह दोनों करीब आने लग गए थे पर पॉल ने खुद को रोक लिया बीच रात में इनके फार्म से बेल्स बजने लग गए आज पॉल को सिखा देती है यह प्लांट्स को हीट देने का एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा वे था यह सब करते हैं पॉल और विक्टोरा एक दूसरे के करीब आने लग गए थे सुबह होते ही किसी को पता चलने से पहले पॉल यहाँ से जाने लग जाता है जाते जाते उसे पेट्रो ने कहा कि अलबर्टो ठीक कह रहा था उसने मुझे बोला था कि तुम विक्टोरिया को छोड़ कर भाग जाओगे पॉल ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है तो डॉन पेट्रो कहते है कि आज के दिन के लिए रुक जा अगर तुम नहीं रुक है तो अलबर्टो विक खुश थे हैं वो पॉल से मिलता है उसने अपना नाम कुछ अलग बता है सिटी में उसने अमेरिकन नाम रख लिया था यह बात अलबर्टो को अच्छी नहीं लगती और इसके बाद ग्रेप को काटना स्टार्ट होता है और विक्टोरिया ने पॉल को सिखा दिया उसने भी की तरह बहुत सारे क्रेप नीकाले थे, ग्रेप न कालने के बाद ये वाइन भी थे हैं, सब लोग भहात ही खुश थे हैं, डॉन बेर्टो ने पॉल से का तुमें एक बहुत छी अच्छा आदमी हैं, अलबर्टो तुम्हें accept कर लेगा इसके बाद इनका क्रेप पर चलने तब नहीं कर सकता मेरी ओल्डेडी शादी हो चुकी है विक्टोरिया को बहुत बुरा लगा नेक सिन्मम देखते कि विक्टोरिया का प्रिदर अलबर्टो का एक नए बिजनेस प्लान के बारे में बता रहा था पॉल को भी आइड़ा अच्छा लगता तो अलबर्टो उस पर रहने के लिए आई हो पॉल अलबर्टो से कहता है कि सच यह है कि विक्टोरिया आप सबसे बहुत ही प्यार करती है वो सिर्फ आप के लिए वापस आए वरना वो सिटे में रह सकते थी इसके बाद पॉल यहाँ से जाने लाग गया पर उसका उनिफरम खराब था तो एक नहीं कर सकते हैं वो भाग कर आगे चली गई तो पॉल भी उसका पीछा करता है अलबर्टो ने यह देखकर पॉल से बात कि वो कहता है तुमने मेरी बेटी से शादी की इसका मतले यह नहीं कि सब कुछ तुमारा हो जाएगा पॉल कहता है कि आप ऐसे क्यों हो कि आपने बे विक्टोरिया सुन रही थी है इसके बाद पॉल यहां से जाने लगया पर डॉन पेट्रो फिर से उसे रोक लेते हैं उन्होंने कहा कि चलो तुमें एक विस्की पिलाता हो वो समझ गई थे कि विक्टोरिया और पॉल में जगड़ा हुआ है उन्होंने कहा कि आदमियों और उसने पॉल को माफ कर दिया है पॉल ने बहुत अच्छा गया पर फिर भी विक्टोरिय अपना लाइट और नहीं करती है पॉल डिसपॉंटेड होकर वहां से निकल जाता है पर विक्टोरिया ने लास्ट मुमेंट पर अपने रूम का लाइट जलाया था पर पॉल को इसके होते तो क्या होता इन दोनों को एक दूसरे से दूर जाना बुरा लग रहा था तब इनके बास अलबर्डो प्रीस्ट को लेकर पहुच जाता है पॉल ने कल राध विक्टोरिया के रहे गाना गया तो यह सब सुनने के बाद उन्होंने रियलाइस क्या था कि पॉल एक्टोरि चलने के बाद वह बहुत ही ज्यादा गुस्सा आए तक और पॉल वहाँ से चला जाता है घर जाते हैं और गाड़ी में पॉल सोग गया उससे एक सबना आता है हमेशा उसका सबना वौर के बारे में होता था इसे में बहुत ही ज़्यादा डिस्टब होकर वह नीज से जग जाता था पर आज उसे एक अलग सबना आया इस सबने में उसकी शादी विक्टोरिया से हो गई है उनका एक बेटा भी था और सब लोग बहुत खुश थे पॉल जब सिटी में अपने घर बर वापस आया तो उसकी वाइप बेटी किसी और के साथ थे वो गहती कि मैंने बहुत सोचा है हम दोनों में कुछ भी कौमन नहीं है हमारी मैरेज कभी भी वक नहीं करती बेटी ने उसे शादी का अनलमेंट का एक डॉक्यमेंट दिया इसे साइन करने से उनका डिवास हो जाएगा उसे सौरी कहती है पर पॉल को बहुत अच्छा लगा वो बिना किसी टेंशन क विक्टोरिया के पास आ सकता था वो आकर डारेक्टली अलबर्टो से मिला उन्हें सौरी कहता है उसने कहा कि वार से जाने से पहले मेरी शादी हुई थी वो सिर्फ एक मजाग था मैं विक्टोरिया से बहुत प्यार करता हूँ मैं उससे शादी करना चाहता हूँ अलबर्टो उसे में पॉल पर एक लैंटरन फेकते हैं पर इस वज़े से उनके विन्यार्ड में आग लग गई इस आग को उनने बुझाने की कुशिश के पर बहुत ही जादा फास्ट फैल जाती है इस आग में विक्टोरिया का ब्रदर फस्क गया था पॉल अपनी जान की ब फार्मिंग नहीं कर सकते हैं सब कुछ बर्वात हो चुका है हमारे पास सीड़ भी नहीं है पॉल एक आर्मी ऑफिसर और इस तरीके से हार नहीं मानता पूरे फार्म में उसने देखा तो नीचे तक आग नहीं पोची थी अभी ग्रेप्स के रूट्स लगी हुए थे यह ल देता है यह दोनों साथ में थे और सब लोग इनके लिए चेयर करते हैं इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एकस्पनेशन अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूवी लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए और बेल नोटिवेशन आइकों नहीं मत भूलेएगा हम वीर्ट से मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया